हेलो दोस्तों मैं हूँ रंजीत और आप देख रहे हैं सेरी टॉक्स यूट्यूब चैनल जी हाँ दोस्तों आज मैं साल उन्यों से चामड़े की दो बड़ी फिल्मों के बारे में बात करूंगा जो की पहली फिल्म है सुपरस्टार आमीर खान की राजा हिंदुस्तानी और दूसरी फिल्म है सुपरस्टार अजयलवन की जान तो दोस्तों वीडियो में बने रहें और साथी साथ वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब करते हैं आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि दो इन दोनों फिल्मों में किसने मारी थी बाजी और साथी साथ बताऊंगा अपने एक कलेक्शन बजट और कुल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की तो चलिए दोस्ते वीडियो शुरू करते हैं और बात करते हैं फिल्म राजा हिंदुस्तानी की तो यह फिल्म रिलीज हुई थी यह 11 नवबर 1906 में में फिल्म को डारेक्ट किया था धर्म अमिर खान करिस्मा कपूर सुरेश सबराय और जोनी लिवर ने और यह फिल्म ड्रामा म्यूजिकल और रोमान्स से वर्फूर फिल्म थी और अब बात करते हैं इसकी ओपनिंग डेक्ट किलेक्शन की तो इसकी सुरुवाद बहुत धीमी थी और इसने पहले दिन की कमाई सा प्रवर किया था और इसे बनाने में यानि बजट 6 क्रोड की थी और 1996 के सबसे बड़ी सूपर हीट ब्लॉकब़स्टर फिल्म रही थी और हाइस्ट कमाई करने वाली फिल्म रही थी और इस फिल्म मैंने रिकोर्ट तोड़े और फिल्म हर एंगल से हिट रही थी इसके सीन गाने और स्टोरिक को सब ने बहुत पसंद किया था। अब बात करते हैं फिल्म जान की जो 17 मैं 1996 में रिलिजी हुई थी। फिल्म को डारेट किया था राजकवर ने और प्रोडूइस किया था सोग गे ने और गीत लिखे थे आननद बाक्सी ने और संगीत दिया था आननद मिलिन ने। फिल्म में अजय देगवन टिंगल खन और अम्रिस पूरी ने काम किया था और यह फिल्म एक्सेंट ड्रामा और रोमान्स से भरफूर फिल्म थी अब बात करें इसके ऑपनिंग डैक कलेक्शन की तो इसने पहले दिन फिल्म पसंद आये थी कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा थैंक्यू